एक इंसान घर से निकलता है, आंगन में कीचड़ है, दलदल है, कचरा है, सब बिखरा हुआ है, तो हर दिन ऑफिस कैसे पहुंचता है? कीचड़ लगी हुई, कचरा लगा हुआ, ऐसे वो ऑफिस पहुंचता है या बाजार पहुंचता है या स्कूल कॉलेज, तो ऐसे वो पहुंचता है। फिर गुरु उसको क्या कहेंगे कि चलो अब तुम घर से निकलते हो ना, तुम्हारी जो चलने की स्टाइल है या जिस तरीके से तुम बाहर पहुंचते हो, तो अब इस आंगन में तुम्हारे लिए कुछ रेखाएं खींची है, इनसे जाया करो। एक रास्ता बनाकर दे दिया है, क्यों चारों तरफ ये सब बातें बिखरी हुई है। तो क्या करेंगे, पहले उस आंगन में लक्ष्मण रेखा खींच कर देंगे कि इन इन रेखाओं के बीच में ही जाओ, तो क्या होगा, कम से कम मैले होंगे, कम से कम गिरोगे। <laughs> नहीं तो निकलते थे चार बार गिर के फिर आंगन से बाहर पहुंचते थे, और दलदल में तो नहीं फंसोगे। तो आज्ञा जो दी जाती है तैयारी करवाने में, विरोधाभासी जवाब सुन पाए, जवाब लेने की भी ताकत ही नहीं है, इस बीच में पर्सन दलदल में न गिर जाए। लोग ना जीवन स्टार्ट करते हैं, ऐसी हैबिट्स डाल देते हैं कि जीवन की शुरुआत में दलदल में फंस गए, ऐसे मित्र मिल गए कि दलदल में ही फंस गए, उनका निकलना ही बाहर संभव नहीं। तो फिर लक्ष्मण रेखा खींच कर दे दी गई, ये त्रिकोण है, इसमें रहो, कम से कम गिरोगे। पहले उस संभावना को खोला जाएगा, क्योंकि पर्सन वो आंगन साफ करने को तैयार नहीं है। तो चलो अभी पहले तो ये काम करें, जब तो वो आदतें, वृत्तियां, टेंडेंसीज तोड़ने को तैयार हो जाए, तो ऐसा करो, इस इस तरह के लक्ष्मण रेखाओं के बीच में चलो, तो फिर अगली तैयारी हो जाएगी, वो आगे की चीज़ें ले पाएगा। वो जो सवाल पूछेगा उसके सवालों पर सवाल पूछा जाएगा। पर्सन सवाल पूछता है, ये विचार मुझे कौन दे रहा है, कि वो जानना चाहता है जो विचार दे रहा है मैं जरा आर्ग्यूमेंट करूं उसके साथ। उसको कहा जाएगा ये तुमको मालूम भी पड़ गया तो क्या फर्क पड़ने वाला है वो बताओ।
लोग साइंटिफिक आंसर सुनते, जीवन कैसे बना, पहले क्या था, पहले बंदर थे तुम, फिर ये बन गए, फिर वो बन गए, बोले ये सब जानकर हुआ क्या, उससे कुछ फर्क पड़ा क्या? समझो आपको बता दिया गया तुमको जो विचार दे रहा है वो इजिप्ट में बैठा है या हिमालय में ऊपर बैठा है सबसे, फिर जाओगे उससे मिलने, करोगे तो कुछ नहीं। तो साइंस लगी हुई है ऐसे कुछ जवाब ढूंढने में, लाइफ लॉन्ग जवाब ढूंढने में कि ये इस वजह से ऐसा होता है, इस वजह से ऐसा होता है। मगर वो मालूम पड़ भी गए जवाब, तो क्या होने वाला है। इतनी रिसर्च चल रही है पार्ट टू पर कि पार्ट टू है कि नहीं है, या मृत्यु के बाद जीवन है कि नहीं है। सालों की रिसर्च के बाद, दस साल बीस साल के बाद वो रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे या कर रहे हैं आज कि है, तो फायदा क्या हुआ? जाना तो इतना ही जाना, लाइफ स्टार्ट ही नहीं की। उस ज्ञान का क्या लाभ लेना था लाइफ में? अर्जेंसी आनी चाहिए थी टेंडेंसी से मुक्त होने की, कि इस मन को सही ढंग से तैयार करके ही जाए, अगर ऐसा जीवन है तो। वो तो अर्जेंसी आई नहीं। तो लोग जवाब चाहते हैं कि साइंटिफिकली हमें बताया जाए ये ऐसा है, ये ऐसा है, विचार देने वाला ये है, विचार कहाँ से आ रहे हैं। मगर ये सब बातें जानकर होगा क्या? इंपॉर्टेंट है कि किस आभास से आपको ये विचार आते हैं, आपको क्या लगता है, वो लगना सही है या सिर्फ मात्र आभास है। तो ये क्लैरिटी हो गई तो फिर आप उलझने वाले नहीं हो। विचार कोई भी आ गया, आप ये देखोगे कि क्या मेरी इसके पीछे मान्यता है जिस वजह से मुझे ये विचार आया, कौन सी बात में विरोध है जिस वजह से ये विचार आया, ये विरोध कैसे समाप्त हो सकता है, कैसे देखूं मैं, फिर प्रॉपर खोज होगी। फिर जहां पर जिस तरीके से सोचना चाहिए वैसा आप सोचोगे। वरना कि इंसान भवसागर पार करने जा रहा है, नदी पार करने जा रहा है, उसको मटका दिया गया है जिसको वो लेकर उतरने वाला है, तो आपको मालूम है मटका उल्टा रखना चाहिए, मटका उल्टा रखना चाहिए। वो कहेगा ये तो अच्छी बात नहीं है, मुझे मालूम है मटका जहां तक मेरा नॉलेज है मैंने मटके को सीधा ही देखा है, मेरे बाप दादाओं ने भी ऐसे ही रखा था।
तो विरोधाभास ही लगेगा ना, उसको कहेंगे उल्टा करो मटका, उल्टा मटका रखकर जाओगे तो पार पहुंच जाओगे, सीधा रखोगे तो जल्दी डूब जाओगे। भवसागर में सीधा मटका लेकर जाओगे तो भवसागर मटके में आ जाएगा, मटका किसी काम का नहीं रहेगा। <laughs> आपका शरीर वो मटका है ना। <laughs> तो जहां उल्टा करना है वहां सीधा कर दिया, जहां सीधा करना है वहां उल्टा कर दिया। तो ये पैराडॉक्स है। एक्चुअल पैराडॉक्सर कौन है ये पूछना है इंक्वायरी में, सेल्फ इंक्वायरी में। उल्टा कौन है? जीवन उल्टा है कि इंसान, व्यक्ति, अहंकार, जो भी नाम दे वह उल्टा है। तो पर्सन मानने को तैयार नहीं होगा तो उसको कहा जाएगा अच्छा कम से कम टेढ़ा तो रखो मटके को, न तुम्हारी न मेरी, थोड़ा तो टेढ़ा करो उसको, थोड़ा तो आगे जा पाओगे, थोड़ी तो यात्रा उसमें शायद अक्ल खुल जाए, संभावना है ना। तो थोड़ा तो टेढ़ा करके देखो। मन में आ रहा है कि सामने वाला टेढ़ा है तो नहीं, शायद मैं ही टेढ़ा हूं, तो कहां कहां टेढ़ा हूं देखेगा पर्सन, कहां कहां सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है, कहां कहां टेढ़ा बनता हूं और जरूरत कितनी है, क्या सिर्फ आदत की वजह से। तो उसको उल्टा करना था, पूरा अपने आप पर खोज करनी थी हर घटना के साथ। मगर वो मानने को तैयार नहीं तो चलो थोड़ा तो करो स्टार्ट, कुछ बातों से तो स्टार्ट करो। भ्रष्टाचार कहाँ है? कहीं तुम्हारे अंदर चल रहा हो और तुम बाहर का भ्रष्टाचार मिटाने में लग गए हो, तो पर्सन कैसे मानेगा? पहले तो बिल्कुल नहीं मानेगा। क्यों बताएगा मैं ऐसा नहीं करता, मैं वैसा नहीं करता, इसलिए मैं कहाँ भ्रष्टाचारी, मैं रिश्वत नहीं लेता। तो उसको कहा जाएगा ठीक है, ये एक पार्ट है, देखो तुम्हारे विचारों में कहाँ कहाँ भ्रष्टाचार चलता है, वहां कैसे तुम रिश्वत देते हो खुद को।
कौन सी रिश्वत देते हो? मन चुप होता ही नहीं है, कैसे रिश्वत देते हो उसका? टेंडेंसीज, व्यसन कि चुप बैठे, शराब पिलाते हैं लोग। तो ये भ्रष्टाचार चल ही रहा है और उसकी आदत बिगाड़ी जा ही रही है मन की। तो मटका उल्टा करना पहले कैसे लगेगा? लॉजिकल नहीं लगेगा। टेढ़ा करेगा, देखेगा कि इससे थोड़ा हम आगे जा रहे हैं, तो चलो उसको और भी टेढ़ा करते हैं और देखते हैं क्या होता है। उससे हमारे आनंद में बढ़ोतरी हुई कि कमी हो गई। प्रयोग करने के बाद पता चलता है कि हाँ, ये सही तरीका है। खोज का जो तरीका दिया गया आपको, जिन जिन बातों की शिकायत आई, ये लोग सपोर्ट नहीं करते, तो तुम कहाँ सपोर्ट नहीं कर रहे, और जो तुम कह रहे हो सपोर्ट नहीं करते, वाकई वैसा है क्या? ये तुम्हारा आभास है। सपोर्ट न करके भी वो तुमको सपोर्ट कर रहे, किस तरह तुम खुद देखो। सपोर्ट न करके भी वे तुम्हें सपोर्ट कर रहे हैं। बच्चों को आप थोड़ा दूर रहकर उनको कुछ करने देते हो ना, तो बच्चे कह सकते हैं हमको सपोर्ट ही नहीं किया, मगर सपोर्ट न करके माँ बाप उनको सपोर्ट कर रहे कि अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। ये कैसे दिखेगा? बच्चे के उदाहरण में तो आपको क्लियर दिखता है कि माँ बाप चाहते ही बच्चा चलना सीखे, तो थोड़ा दूर हटकर बैठ जाते हैं। कई बार छुप कर देखते रहते हैं, बच्चे को मालूम ही नहीं है कि माँ बाप सपोर्ट कर रहे हैं, उनका देखना ही सपोर्ट है, पर वो सपोर्ट नहीं लगता। तो वाकई सपोर्ट नहीं कर रही है, ये तुम्हारा आभास है। और तुम्हें कितनी चीज़ें सपोर्ट कर रही है उसका लिस्ट बनाओ। <laughs> तो सब विचार ही बदल जाएंगे ना, जो मन में आते रहता था मुझे किसी ने सपोर्ट नहीं किया, पूरी कायनात कैसे सपोर्ट कर रही है, एक एक चीज देखोगे आप। आपकी गर्दन कैसे सपोर्ट कर रही है आपके फेस को संभालने के लिए, तो आपका शरीर कैसे बैलेंस कर रहा है, सपोर्ट कहाँ कहाँ से मिल रहा है, सब देखो एक एक चीज से।
जिस चेयर पर बैठते हो वो कितना सपोर्ट कर रही है, जिस ज़मीन पर चलते हो वो कितना सपोर्ट कर रही है। तो टेकन फॉर ग्रांटेड हो गया ना बहुत सारी चीज़ों में, और वो सोच से निकल ही गया। वापस से उसको सोच में लाओगे तो शिकायतें कहाँ फिर टिकेगी। तो मूल बात समझ में आई कि आभास, मगर एक के विचार दूसरे को नहीं आते, क्योंकि उनके अंदर आभास अलग है। गुरु आते हैं उस आभास को तोड़ने के लिए कि तुम्हें वही विचार आए जो बुद्ध को आते हैं। आभास मिट गया, यानी अज्ञान मिट गया, तो फिर वही विचार आएंगे। फिर प्रेम, आनंद, मौन, आप कहेंगे ये संभव हो गया, जो पहले सिर्फ हम सुनते थे कैसे संभव है, ये हो गया क्योंकि आभास मिट गया। विरोधाभास ने अपना काम कर दिया। उलट बांसिया जो थी कबीर के दोहों में आती है, तो समझ में आया कि उल्टा क्यों कहा गया, ताकि इंसान जो उल्टा है वो सीधा हो जाए। मटका क्यों उल्टा करने के लिए कहा गया, क्योंकि उस तरह की सोच डेवलप करनी है, परिभाषा बदलनी है। जो भी परिभाषा बनाकर रखी है, इतनी पुरानी आदत है ना उसी तरीके से सोचने की, तो बिल्कुल नया तरीका दिया जा रहा है, तो वो ले पाए आप।
महा आसमानी परम ज्ञान शिविर मनन आश्रम पर आयोजित किया जाता है। इस 5 दिवसीय शिविर में खोजी केवल सत्य श्रवण द्वारा आत्म साक्षात्कार की मंजिल तक पहुंचता है। स्व अनुभव की इस यात्रा में खोजी को मैं कौन हूँ, इस पृथ्वी पर क्यों आया हूँ, मोक्ष यानी क्या, क्या मोक्ष इसी जीवन में संभव है, इन सवालों के जवाब अनुभव से प्राप्त होते हैं। अब आइए हम एक खोजी से इस शिविर के बारे में उनके अनुभव जानें।
Happy thoughts, sir.
Happy thoughts.
Always I have hearing your speech in America.
Hmm.
I'm very, very impressed. मैं उस वक्त मैंने नक्की किया कि मेरे शिविर करना है। तो आपकी जो भक्ति है, आपने जो कमाई किया है, वो कमाई दुनिया भर में किसी के पास नहीं है। 6 महीने पहले मैंने आपका प्रवचन सुना था, उसी प्रवचन पर मैंने इतना मेरे को आनंद हुआ कि देखो इस जड़ में भी परमात्मा है, लेकिन जगाने वाला कोई नहीं है। आपने मेरे को ये जगाने की ताकत दिया। मैं आपका बहुत धन्यवाद, बहुत तहे दिल से प्रणाम करता हूँ।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ नौ दो एक शून्य शून्य आठ शून्य छः शून्य अथवा नौ नौ दो एक शून्य शून्य आठ शून्य सात पाँच। Website W W W dot tejgyan dot org, email mail at tejgyan dot com. हमारे YouTube channel tejgyan को आज ही Subscribe करें। ऑनलाइन बुक्स ऑर्डर करने के लिए हमारी वेबसाइट है W W W dot get happy thoughts dot org.